वाट इस डोकलाम स्टेंड ओफ भारत चीन डोकलाम टकराव का सच यह क्या है? भारत तथा चीन के मद्ध भूतान इस्थिन डोकलाम पठार के विवादे छेत्र को लेकर विवाद है विवाद क्यों है? क्योंकि चीन डोकलाम के विवादे छित्र में सडक निर्मान कर रहा है भूटान ने चीनी सेना पर यह आरूप लगाया है और भारत इसलिए इस विवाद का हिस्सा है क्योंकि भारत और भूटान के मद्द मैत्री की समझोती संदी है इससे भारतिये हित्वी प्रभावित है और भारत में अस्वरच्छा की भावना भी है तथा वैस्विक पटल पर साख की समझ्या है दच्छिन पूर्व एसिया के दो दिगज राष्ट भारत और चीन के बीच भूटान का पिसना उसके लिए किसी बुरे सपने से कम नहीं है चीन दुनिया का सबसे बड़ी जनसंख्या वाला राष्ट है तथा भारत दूसरी सबसे बड़ी जनसंख्या वाला राष्ट है जबकि भारी जनसंख्या के कारण दोनों ही मुलकों के पास बड़ी सेनिक समझा दिये कुछ विद्वान 21 भी सदी को एसिया सदी के नाम से भी संबोधित कर रहे हैं तो इसका पूरा कारण भारत और चीन की तीवर प्रिकास दरगोई दिया जाता है भारत के पहली प्रधान मंत्री पंडे जवाहलाल नहरू ने जब गुटनेर पेशिता को भारतिय विदेशनीती के माध्यम के रूप में अपनाया तो अपने पंच सील के सिद्दान्त को वैस्युक सांती और सहयुक के चेतर में एक नवीन दर्शन के रूप में स्थावित करने की कोशिस की थी सांती पूर्ण सहस्तित्त का उनका दार्शनिक दर्श्टी कौण पचास के दसक में दच्छडेशिया का भविस्से तै कर ही रहा था कि उन्नीस सो पासट में तिबबत को लेकर भारत एक अंचाही अद्द में फस गया जिसमें उसे हार का सामना भी करना पोड़ा भारत की भोगोलिक अवस्तिती ने भारत को अपने ही पड़ोशी देशों के साथ दुस्मनी उपहार में दी है देखते हैं यह डोकला में स्टेंड़ोग क्या है डोकला इस स्ट्रेटिकली लोकेटेड ट्राई जंक्सन ओफ इंडिया भूटान एंड चाइना डोकलाम विवाद कैसे सुरू हुआ कि भूटानी सेना ने जून 2017 में चीनी सेना पर आरोप लगाते हुए कहा कि चीन डोकलाम पठार की तरफ एक विवादेच छेत्र में सडक निर्मान कर रहा है इस विवादेच छेत्र से भारत के हित भी जुड़े हुए है क्योंकि यह बिलकुल सिक्किम के पास है चुम्भी घाटी के पास अत्य है भारत ने भी चीन की इस हरकत पर नाराजगी प्रकट की भारत ने संकट में भूटान का साथ दिया और चीन से निर्मान कार रोकने को कहा चीन डोकलाम पठार पर अपना दावा करता है जो कि 89 वर्ग किलोमेटर की एक पट्टी है और चुम्भी घाटी के पास इस्तित है भारत का एक और रीजन है कि यह एरिया चिकिन नेक के पास पड़ता है और चिकिन नेक एक 27 किलोमेटर का बेहत संक्रा मार्ग है यदि चाइना वहां तक सड़क बना देता है तो चीन के लिए चिकिन नेक तक पहुँचने का रास्ता बहुत नजदीक हो जाएगा जिससे यदि चीन चिकिन नेक को हत्या लेता है तो भारत का सम्मंद उसके उत्तरपूर्वी राज्यों से बिलकुल तूट जाएगा जैसा कि विदित है कि चाइना अनुडाचल प्रदेश को भी अपना हिस्सा मानता है तो ये रीजन भी एक था कि भारत ने डोकलाम विवाद में हिस्सा लिया अब इसके बाद क्या हुआ कि चीनी सेना ने भारत से अपने दोनों बंकर हटाने के लिए कहा जो डोकलाम पठार के लाल टेन में 2012 में स्थावित किये गए थे टकराब बढ़ते हुए इस दसा में पहुँच गया कि 6 जून को चीनी सेना ने दोनों भारतिय बंकरों को तबाह कर दिया और इस क्रत्ते को सही सावित करने के लिए चीन ने तरक दिया कि भारत और भूटान दोनों का इस छेत्र पर कोई अधिकार नहीं है इसके बाद चीन की People's Leveration Army PLA और भारतिय सेना के भीच टकराब गुआ PLA ने भारतिय सेना को बाहर जाने के लिए का भारतिय सेना ने मना कर दिया जब भारतिय सेना ने मना किया तो चीन ने कहलास मांसर अपर यात्रियों को जो सिक्क्यम के नाथूला दर्रे से होकर चीन से अपनी यात्र पूरी करते थे उनको रास्ता देने से मना कर दिया चाह अभी देखते हैं इंडिया का स्टेंड क्या है अनलाइक चाइना एंड भूतान इंडिया दस नोट क्लेम दोकलाम बट सपोर्स भूतान क्लेम एज इंडिया हैसाइन ए ट्रीटी वूतान तू लुक आफ्टर दा बाउंडरी इस्यूज ओफ भूतान चाह बूतान एज बफर हिस्ट्रीय के ट्रेड रूट है इस चीन के साथ सीमा विबात की वजह क्या है देखिए जब चीन ऑपनवेशिक साथन से त्रोतंत्र हुआ पीपल्स रिपब्लिक ओफ चाइना अस्तित्त में आया तो उसने उन सारे समझोदों को विदेशी कूटनिति कहकर मानने से मना कर दिया और कहा कि सीमाओ पर फिर से बाचीत होगी वर्तमान में दच्छिड चीन सागर के बाद भारत चीन विबाद सबसे बड़ा छेत्री विबाद है जिससे चीन भी परिशान है भारत के लिए परिशानी की बात यह है कि चीन लगातार अरुनाचल प्रदेश में विद्धोही गत्विदियों को बाहर से समर्थन देता रहा है और तिबबत में चीन द्वारा जो बहुत देशी निर्मान कारे चल रहा है वह भी भारत के लिए चुनोती साबित हो सकता है ्णाज भूतान टॉक्ट टॉकलाम एपन चीन ग्यून अटॉकलाम है भारत और चीन के वीच विवादों के केंद में रहा है चीन की कम से कम अपने 14 पड़ोसियों के साथ विवादощ सीमाय मौजूद हैं जिसमें जमीन और समुद्री दोनों सामिल हैं इन विवादों के कारण एतिहासिक ज़्यादा रहे हैं और भौगलिक कम भारत के साथ चीन के दो प्रमुक सीवा विवाद हैं जिन पर चीन अपना दावा करता रहा है पहला जम्मू कस्मीर के लद्दाख जिले के उत्तर पूर्वी छेत्र में इस्थित अक्साईचिन और दूसरा पूर्वी छेत्र में इस्थित अंग्रेजों द्वारा नामित नेफा नौर्थ इस्ट फ्रिंटियर एजेंसी इसी जगे का नाम भारत ने बदल कर अवडाचल प्रदेश कर दिया और इसे भारतिय संग में एक राज्य के रूप में सामिल कर लिया है बिस्वी सताब्दी के प्रारम में ब्रिटेन ने अपने उपनिवेशों पर बहतर नियंतरण और नियमन के लिए सिमला समझोते ये 1913-14 में हुगा था तिब्बत चीन तथा बिटेश भारत के प्रदिनितियों को बुलाया बिटेश भारत के विदेश सचिव सर हैंडरी मैकमोहन ने 850 किलोमीटर की एक मैकमोहन रेखा के विचार को सामने रखा जिसको भारत और तिब्बत के बीच की सीमा के रूप में सुविकार किया गया जिसके तहट तवांग भी बिटेश सामराज्य का हिस्सा बन गया और भी महत्वपून पैंच ये हैं इस विवाद के कारण कि चीन ने जम्मू कस्मीर में भारत की लगवा 38,000 वर किलोमीटर जमीन हर्तियार रखी है 1963 में पाकिस्तान और चीन के विच्वे सीमा समने होते के बाद पाक अधिकरत कस्मीर में से पाकिस्तान ने भी 5,180 वर किलोमीटर जमीन चीन को फिर से दे दी है चीन अरुडाचल प्रदेश के 90,000 वर किलोमीटर चेत्पल पर भी अपना दावा करता है चीन ने तो यहां तक कहा है कि वैं अरुडाचल प्रदेश को भारतिय संग के हिस्से के रूप में स्विकारी नहीं करता तथा वहां विद्रोहों को बढ़ावाव समर्थन देकर इन उत्तरपूर विराज्यों में असंतुष्टी की भावना बनाए रखता है इसके अलावा चीन अपनी मोतियों की माला परियोजना के द्वारा भारत को चारों तरफ से गेड़ने की कोशिस भी कर रहा है जिसमें सबसे बड़ा कदम चीन की वर्तमान वन बेल्ट, वन बुल, वन रोल परियोजना के तहप पाक अधिकरत कस्मीर से चीन पाकिस्तान आर्थिक गल्यारे CPEC का निर्माड है जो कस्मीर के गिलगिट बालटेस्तान से होकर निकल रहा है तो यह है भारत की सौवरिनिटी को हट करता है CPEC परियोजना के अंतरगत पाकिस्तान में चीन द्वारा ग्वादर में एक बंदरगाह बनाई जाने की वियोजना है जिसके द्वारा चीन आसानी से दक्षडेशिया के देशों को निगरानी तता नियंत्रण में रख सकेगा तो यह है भारत के लिए खत्रा है दोकलाम तकरार का जो प्रमुक कारण है वे भी यही है कि वहाँ पर जिस सडक का निर्मार चीन द्वारा किया जा रहा है उसके बाद सिक्किम तथा अन्य उत्तरपूर्वी राज्यों को अन्य भारत से जोडने वाला चिकननेक के नाम से प्रसिद संक्रा गलियारा चीन की पहुँच में आ जाएगा यह कोई अन्जान तत्य नहीं है कि उत्तरपूर्वी राज्यों में अनेक ऐसे विद्रोही संगठन है जो भारती राज्यों में स्रद्दा ही नहीं रखते तो यह भारत के लिए एक बेहद चिंता का विश्य हो सकता है तो आगे यह देखें भूटान का क्या विव रहा इसमें तो भूटान क्लेम ऑफ चाइना इंवेदिंग टेरिटरियों बुल्डिंग रोड्स भूटान नोट विलिंग फोर दे इंडो चाइना वार प्यूटान यह विशंप पूटान के सुटैसन पूटान के विव्टान विव तक पींगेजमेंट फिरिश विवूटान क क्या विव रही है की हेडिक रही कि अग्रिमेंट ऑफ बोथ कंट्रीज तो एंड दा इस्टेंड ऑफ बट चैना इस्टिल क्लेमिंग इस्टेंड देली मेल ने लिखा कि विड्रॉल ऑफ पोजिशंस ऑफ तो साइट अफर फ्लैंग मीटिंग्स चैनन ने लिखा के इंडिया चैना एग्री तो एक्षय डिसंस दिसंगेजमेंट ऑफ दोखलं बार्ड इस्टुट अच्छा इस्टेंड आफ वाज रिचोब श्योंड कि इस्टेंड फ दिसंड ऑफ इस्टेंड अविड्ट पर उनट्ड बेलिंग इस्टेंड अच्छा इस इसे सॉल्व होने के बीचे G20 की बैठक भी एहम रही जो 7 और 8 जुलाई को जब हमबर्ग में G20 देशों के बैठक हुई तो भारती प्रधान मंत्री चीनी राष्टप्रती दोनों वहां मौजूद थे कयास लगाए जा रहे थे कि दोनों देशों के राष्ट्रा धच्चों के बीच मुलाकात हो सकती है तता डोकलाम तकरार को लेकर सायद दोनों मुल्क किसी नतीजे पर पहुंच सके परंतो चीनी मीडिया ने पहले ही साफ कर दिया था कि भारत से कोई भी बातचीत तब ही संभ नहों सकी ऽे भारत में चीनी-राज्दूत ने भी मीडिया से कहा कि जब बह्रति तक भारति सएना पीचे नहीं अटती तब तक भारत से किसी भी प्रकारकी बात्चीत संभव है कि यह Oui तो हुई प्रतयचकोट नीती की बात परंत वर्तमान में मीडिया भी अप्रत्य छूट नीति की रूप में कारे करता है। इनके जो राजजनिया में तक्वार हैं, ग्लोबल टाइम्स और जिन हुआ ने भारत विरोधी बुद्ध जीवों की पूरी टीम रखी हुई है। उसका काम सिर्फ चीन की भारत को लेकर अटपटी नीतियों को सत्यापित करना और चीन में भारत विरोधी विचारों का प्रचार प्रसारत करना है। ग्लोबल टाइम्स ने तो यहां तक लिखा था कि जिस तरक के साथ भारत भूटान को लेकर लड़ने के लिए अपनी सेना भेज रहा है। यदि उसी तरक के साथ किसी अन्य देश की सेना पाकिस्तान की तरफ से भारत के वृद्ध कस्मीर में लड़ने आए तो क्या होगा। इस कथन में अन्य देश की सेना का क्या ताथ पर रहे। यदि समझा जाये तो यह है भारत के लिए अप्रत्यच धमकी है। और हालांके यह कोई नई बात नहीं है। जिन हुआ और ग्लोबल टाइम रोज मर रहा के आधारवा भारत को धमकी देते ही रहते हैं। अब यदि बदलते परक्रेश्म में देखें। तो आफ्टर ओल डिप्लोमेटिक रिलेशंस इंडिया चैना डिसाइड़ तो शॉल्व दिस स्टेंड़ रिश्यू। एंड रिजल्ट ओफ रिजॉलूशन हुआ कि अठ्थाई सगस्थ 2017 को इंडिया और चैना ने अपने अपने ट्रूप्स को वापस बुला लिया। और उंतिस अगस्थ को भूतान ने भी इसका स्वागत किया। कंक्लूजन यह रहा कि टोकलाम बेंग ट्राई जंक्शन अफ इंडिया भूतान और चैना और बुल्डिंग रोट इंडोकलाम बाई चैना मेक्स चैनीज आर्मी एजी और फास्ट ट्रूप्स अगस्थ इंडिया। तो डिस्प्यूट अराईज और बोथ कंट्रीस सॉल्ल्ड इंडिप्लोमेटिक वे नेगोसियेटिंग अग्री तू डिसंगेजमेंट। तो आगे की राह अब यही है कि चीन के आक्रामक रवईये का जवाब भारत की तरफ से तैरसीलता तथ तारकिक तक साथ दिया जाना चाहिए। हमें यह बात भी द्यान में रखना चाहिए कि चीन स्वेम भी आर्थिक व्रद्धी की दर कम होने के कारण संकट की अवस्था से गुजर रहा है। अथ है वह भी किसी भी अंचाहे युद्ध में नहीं फसना चाहेगा। भारत भी एक उबर्तिवी अर्थ्वस्ता है। किसी भी युद्ध की स्थिती में पढ़ने का अर्थ पिछले पांच सालों की प्रगती पर पानी फेडने जैसा होगा। तात्पर यही है कि दोनों देशों को अपनी नीतियों में नरम रुख अपनाना पड़ेगा। तथा एक साथ डोकलाम से पीछे हटकर बातचीत के नए दौर की शुरुआत करनी परूए।